तो सैफलस गाईज आब में से बहुत सारे लोगों ने देखा होगा कि मचली जब अंडे देती है तो उन अंडों में से बस कुछ बच्चे ही सर्वाइब कर पाते हैं क्योंकि बाके के बच्चों को कोई और मचलिया या दूसरे बड़े जानवर खा जाते हैं लेकिन समुदरी जीवों से बहुत जादा खत्रा होता है लेकिन अंडे से बाहर आते ही इनकी पूरी बोड़ी ट्रांस्पेरेंट हो जाती है ये बच्चे तीन महीने तक ऐसे ही ट्रांस्पेरेंट रहते हैं जब ये तीन महीने के बाद इस काविल हो जाते हैं कि ये अपनी हिफा हो जाते हैं जिससे ये पानी में दूसरे बड़े जीवों को दिखाई भी नहीं देते